तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ samsung के जो मैसेज ऐप होता है या बोल सकते हैं मैसेंजर होता है दोस्तों, उसके अंदर एक नया अपडेट आया है। नए अपडेट्स के बाद क्या नए चेंजेस किए गए और एक्चुअल में इस मैसेज ऐप में आप क्या क्या कर सकते हैं, सारी डिटेल मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी फॉलो करेंगे। चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बता रहा हूँ samsung message app के नए अपडेट के बारे में। तो उसके लिए सबसे पहले जाना है आपको अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर पे, एंड then Galaxy store में जाने का सबसे ऊपर ही आपको मिल जाएगा samsung message app का एक नया अपडेट आपको यहाँ पर मिल रहा होगा। तो दोस्तों बात करें इस अपडेट की और इस अपडेट में क्या नए चेंजेस किए गए उसके बारे में बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे नीचे की तरफ आएंगे तो इस अपडेट को राउट किया गया 25 जुलाई को, जिसका अपडेट वर्जन है 115.2.30.7, जिसका साइज है 46.92 MB का। अब बात करें इस नए अपडेट में क्या नए चेंजेस किए गए और एक्चुअल में ये ऐप काम क्या करता है। तो यहाँ पर हम डिस्क्रिप्शन में देखें, वैसे तो उन्होंने कोई वहां पर इंटरफेस नहीं मिली है, वहां पर कोई डिक्लेयर नहीं किया कि इस अपडेट में क्या नए चेंजेस किए गए। बट यहाँ पर आप देखेंगे इस ऐप के अंदर आप क्या कर सकते हैं, ये ऐप आरसीएस, आरसीएस को सपोर्ट करती है। आप इससे इंस्टेंटली मैसेज सेंड कर सकते हैं और मल्टीमीडिया भी यहाँ पर आप सेंड कर पाएंगे। तो आपको इसके अंदर की फीचर मिलते हैं, enjoy the default SMS and MMS features, search for message and contact आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं, स्टिकर्स एंड स्टिकर्स को भी भेज सकते हैं, ब्लॉक मैसेज कर सकते हैं, pin to top part of chat room top कर सकते हैं, pin, mark message as read, schedule message कर सकते हैं और भी बहुत सारे सारे छोटे छोटे फीचर्स इसके अंदर आपको यहाँ पर मिलते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे कुछ स्क्रीनशॉट्स भी लगे हुए हैं। अगर आप samsung, samsung टू samsung करेंगे आरसीएस को ऑन करके तो आप बहुत ही जैसे कि आईफोन में होता है ना आई मैसेज के थ्रू, वैसे इस तरीके के मैसेज को आप यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे कि आप इसको फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे तो आपको ऐसा यहाँ पर इंटरफेस मिलने वाला है। नॉर्मली यहाँ पर ऐसा इंटरफेस मिलेगा आपको। यहाँ जाएंगे थ्री डॉट्स पे, यहाँ जाएंगे सेटिंग्स पे, सेटिंग्स में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर सेटिंग्स में जाएंगे, सेटिंग्स में आपको यहाँ पर ऐसे ऑप्शन मिलेंगे। सबसे पहले मिलेगा कन्वर्सेशन कैटेगरीज, तो आप अपने यहाँ पर कैटेगरीज को डिजाइन कर सकते हैं। लाइक मैं डाल दूं ओटीपी, ठीक है, तो ओटीपी रिलेटेड जो भी मैसेज होंगे मैं एक चूज कर दूंगा तो उससे रिलेटेड सारे मैसेज वो ऑटोमेटिक कन्वर्ट हो जाएंगे। जैसे मैंने यहाँ डाल दिया तो ऑटोमेटिक आप इसके अंदर इस फोल्डर के अंदर डाल सकते हैं और इजीली आप बाद में कस्टमाइज कर सकते हो, बाद में इजीली उसको फाइंड कर आउट कर सकते हैं। तो सबसे पहला फीचर इसमें ये मिलता है आपको। साथ में रिसाइकल बिन का सपोर्ट ऑन ऑफ या चाहते हैं नहीं चाहते आप यहाँ पर कर सकते हैं। उसके अलावा नोटिफिकेशन में जाएंगे तो नोटिफिकेशन को भी आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं कि कैसे मैसेज आपको शो करे, किस तरीके के पॉपअप आए, कॉन्फ़िगर मैसेज भी आप यहाँ पर सेट आउट कर पाएंगे, ठीक है। उसके अलावा ब्लॉक नंबर्स कर सकते हैं, ब्लॉक नंबर करने का सपोर्ट हर में मिलता है। कॉलर आईडी स्नैप प्रोटेक्शन मिलता है कि कोई भी अगर फालतू की ऐप जो आपकी ओटीपी को एक्सेस कर रही है, फालतू के ओटीपीज आ रहे हैं उसको यहाँ पर ब्लॉक करता है। फालतू के अनवांटेड जो भी लिंक शेयर होते हैं वो भी आपको यहाँ पर ब्लॉक करके बता देता है।
उसके अलावा मोर सेटिंग्स में जाएंगे, मोर सेटिंग्स के अंदर आपको यहाँ पर टेक्स्ट मैसेज रिलेटेड जो भी आपको चाहिए, यहाँ पर शो एंड डिलीवर्ड, आपको जो भी इसमें सुविधा चाहिए अपने हिसाब से ऑन आउट ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद मल्टीमीडिया में जो भी आपको चाहिए वो यहाँ पर ऑन ऑफ कर सकते हैं। क्विक रिस्पॉन्स में जो भी आपको लिखा हुआ मिलता है आप इसमें से भी एड ऑन कर सकते हैं, या फिर नया करना चाहे एडिट करना चाहे, दोनों यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। पुश मैसेज जो आपको फ्लैश मैसेज होते हैं वो ही मिलते हैं, अगर आप नहीं चाहते मिले तो वो भी हटा सकते हैं। Broadcast channel, preview, web link from contact, remove location from shared image, delete old message, ये सब सारे फीचर्स आपको मिल जाएंगे। आपको एक एक करके उसको चेक कर लेना है और अलर्ट कर लेना है। उसके अलावा इमरजेंसी अलर्ट फीचर मिलता है कि आपको कोई भी इमरजेंसी अलर्ट, जैसे कि एक अलर्ट आया था अभी कुछ टाइम पहले, आपको पता होगा कुछ टाइम के बहुत ज्यादा टाइम एक सैंपल टेस्टिंग की गई थी कि अगर इन फ्यूचर कभी अर्थक्वेक आता है तो उसकी नोटिफिकेशन कैसी जाए जाएगी। तो वही नोटिफिकेशन मेरे पास आप देख रहे हैं अभी तक दिखा रहा है तेईस अगस्त दो हज़ार तेईस को, तो ये यहाँ पर अलर्ट आपको दिखाएगा। उसके अलावा ये ऐप क्या क्या परमिशन को एक्सेस कर रही है वो आपको दिखा रहा है। अबाउट मैसेज में जाएंगे तो अपडेट हो चुका है। अब मैं सबसे बात करूं इस अपडेट में नए चेंज की। दोस्तों इस अपडेट का मतलब यह है कि कुछ ना कुछ सिक्योरिटी को इंप्रूव किया गया होगा, कुछ इन्हांस फीचर एड ऑन किए गए होंगे, नहीं तो कोई भी फालतू के ऐसे अपडेट्स नहीं आते। कुछ ना कुछ बैकग्राउंड में अपडेट किया गया होगा, या अच्छा करा करा होगा या बुरा किया होगा, कुछ तो जरूर करा होगा, क्योंकि कुछ भी नई चेंजेस में अपडेट क्यों देंगे, तो कुछ तो अपडेट किया होगा, तो आपको अपडेट करना चाहिए। उसके अलावा यहाँ पर देख रहे हैं आपको ऐसा ऑप्शन मिलता है। अब यहाँ पर जैसे कि फोल्डर बन गए तो फोल्डर वाइज आप कंफर्मेशन को कन्वर्सेशन को यहाँ पर शॉर्ट आउट कर पाएंगे। सबसे ऊपर मैसेज का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर ये चूज कर सकते हैं कि आपको कैसे मैसेज मिले, ऑल कैटेगरीज आपको चूज करने का ऑप्शन मिल जाएंगे। सर्च करना करना चाहे तो यहाँ पर मैसेज को सर्च करके भी आप फाइंड आउट कर सकते हैं। इसके अलावा कॉन्टैक्ट्स के मैसेज को कॉन्टैक्ट्स मिल जाएंगे, यूजफुल कार्ड्स मिल जाएंगे आपको कि अपकमिंग में जो भी आपके मैसेज आए होंगे ऑफर्स वाले वो यहाँ पर आ जाएंगे, फाइनेंस वाले आपको यहाँ पर आ जाएंगे। तो ये अलग से ऑटोमेटिक उसको शॉर्ट आउट कर लेता है। ओवरऑल यार मुझे सबसे बेस्ट लगता है क्योंकि samsung का है और samsung के डिवाइस चला रहे हैं तो अपन को यही यूज करना चाहिए। ये काफी अच्छा रहता है, यूज करने में भी काफी अच्छा है। अगर आप यहाँ पर मैसेज पे जाएंगे, सपोज अगर आप किसी को कुछ भी एक मैसेज लिख रहे हैं, सपोज आप एक मैसेज लिख रहे हैं हैप्पी बर्थडे किसी को भी यहाँ पर लिख रहे हैं, तो मैंने एक यहाँ हैप्पी बर्थडे करा और मुझे उसको एक शेड्यूल डाल दिया कि मुझे इसको पर्टिकुलर डेज में ही देना है। तो मैंने यहाँ पर तारीख पे गया, अब मैंने यहाँ पर तारीख को सेट कर लिया, लाइक मेरा मेरा ही बर्थडे नाइनटीन को आता है तो मैंने अपना बर्थडे का डेट सेट करी और उसको यहाँ पर पी एम कर दिया, सेट शेड्यूल कर दिया, सेट शेड्यूल कर दिया। मैंने यहाँ पर सेट शेड्यूल कर दिया। यहाँ पर मैं अपना ही नंबर डाल देता हूँ। अब मैंने यहाँ पर अपना नंबर ही डाल दिया है, हैप्पी बर्थडे लिख दिया, हैप्पी बर्थडे सनी, ठीक है।
अब मैंने यहाँ शेड्यूल कर दिया, आप देख रहे होंगे will be send on Monday 19 अगस्त को ऑटोमेटिक ये सेंड हो जाएगा। मैं अभी इसको सेंड करके रख दूंगा, बट ये सेंड जब ही होगा जब ये 19 तारीख को टिकट करेगा। तो ये आपको यहाँ पर बहुत शानदार ऑप्शन मिलता है। इसके अलावा जब भी आप मैसेज करेंगे तो आप यहाँ पर मल्टीमीडिया एक्सेस करने का ऑप्शन मिल जाएगा। कैमरे की फोटो से आप टैग वीडियो रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। प्लस में जाएंगे, प्लस में आपको यहाँ पर photo, schedule message, quick response, subject, location, image, audio, contact, calendar, Samsung notes, voice record सब भेजने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर जाएंगे तो आपको यहाँ पर स्टिकर्स भेजने का और इमोजीज भेजने का ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पर जाएंगे तो आप वॉइस रिकॉर्डिंग भी करके यहाँ पर भेज सकते हैं। तो ओवरऑल बहुत ही शानदार सैमसंग मैसेंजर ऐप होता है। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी नई अपडेट्स के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.
तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक जरूर करें। और आपको लगता है कुछ कमी है मेरी वीडियो में तो हमें डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो या कुछ भी, आप डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर डायरेक्टली इंस्टाग्राम फेसबुक पे डीएम करके भी पूछ सकते हो। सबसे जरूरी चीज, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक पे भी फॉलो कर लेना। Thank you so much.